ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology. प्रिय मित्रों नमस्कार। आज हम आपको जानकारी देंगे वर्ष 2024 आपके लिए कैसे रहना है, कैसा रहने वाला है। सर्वप्रथम नव वर्ष 2024 की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका यह नववर्ष आपके लिए मंगलमय हो, आप बहुत तरक्की करें, उन्नति करें, सपरिवार स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। और हनुमान जी से प्रे करूंगा कि उनकी कृपा, उनकी ब्लेसिंग आपके ऊपर बनी रहे। मित्रों, प्रत्येक व्यक्ति को उत्सुकता होती है अपना भविष्य जानने के लिए। अब नया वर्ष आ रहा है, जाहिर सी बात है कि प्रत्येक व्यक्ति उत्सुक है कि 2023 तो हमारा चला गया, 2024 कैसा रहेगा। इसी की हम आपको जानकारी देंगे। और मित्रों, यह फलादेश चंद्र राशि पर है। चंद्र राशि की अपनी इंपॉर्टेंस होती है, अपनी अहमियत होती है, लेकिन जो आपकी लगन कुंडली, जन्म कुंडली होती है, उसका सर्वाधिक महत्व होता है, मेन इंपॉर्टेंस होती है। वह आपका प्रारब्ध है, पिछले जन्म के कर्म है, इस जन्म का मिरर है, आईना है, दर्पण है। तो जब दोनों ही चीज़ें टैली होती हैं तभी शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलते हैं। तो मित्रों, आपसे विनती है कि आप यह चंद्र राशि पर गोचर तो आप देख ही रहे हैं, साथ साथ एक बार अपनी कुंडली का विश्लेषण भी जरूर कराएं, तभी आपको शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलेंगे। क्योंकि मित्रों, आप सभी जानते हैं, अगर 140 करोड़ की जनता में हिंदुस्तान में डिवाइड किया जाए तो, तो कम से कम 12-13 करोड़ एक राशि के जातक हुए। तो जाहिर सी बात है कि सभी के ऊपर एक जैसा फलित तो घटित नहीं होगा। तो डिपेंड करता है आपकी जन्म कुंडली में भी क्या स्थिति है ग्रहों की और किस ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके पक्ष में चल रही है, तभी संपूर्ण विश्लेषण आपका हो पाता है। कुछ ग्रह जो होते हैं जो थोड़े लंबे अंतराल के बाद राशि परिवर्तन करते हैं, तो इस वर्ष इस वर्ष जो उनकी स्थिति है उससे आपको थोड़ा अवगत करा दें। शनि अढ़ाई वर्ष में राशि चेंज करते हैं और इनके अढ़ाई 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 साढ़े सात साल बनते हैं। तो शनि जब भी आपकी इस जन्म कुंडली में ग्रह गोचर के ऊपर जब गोचर करते हैं तो तीन राशि हमेशा साढ़े सती से प्रभावित होती हैं और दो राशि शनि की ढैया से प्रभावित होती हैं। तो अभी वर्तमान में मकर, कुंभ, मीन राशि के ऊपर शनि की साढ़े सती चलेगी, मीन राशि के ऊपर चढ़ती हुई साढ़े सती रहेगी, मकर राशि के ऊपर उतरती हुई रहेगी और कुंभ राशि के हार्ट पर रहेगी, यानी हृदय पर, बीच में, मध्य में। और वृश्चिक राशि पर चौथी अढ़ैया रहेगी शनि की और कर्क राशि पर अष्टम अढ़ैया रहेगी। अब उसके बाद जो 18 महीने में ग्रह राशि परिवर्तन करते हैं वह है राहु और केतु। राहु केतु हमेशा वक्री यानी एक राशि से पीछे की तरफ ट्रांजिट करते हैं।
राहु आपके मीन राशि में संचार करेंगे और केतु आपके कन्या राशि में संचार करेंगे। उसके बाद देवगुरु बृहस्पति जो तेरह महीने में राशि चेंज करते हैं, अभी तो आपके मेष राशि में संचार कर रहे हैं, लेकिन एक मई 2024 को वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। यह तो स्थिति हुई इन चार ग्रहों की। अब उसके बाद मंगल आते हैं, तो चालीस बयालीस दिन से लेकर पैंतालीस दिन के बीच में राशि परिवर्तन करते हैं, इनका भी काफ़ी प्रभाव पड़ता है। सूर्य शुक्र लगभग एक महीना, बुध बहुत जल्दी जल्दी, कभी पच्चीस दिन, कभी बीस दिन, कभी बाईस दिन, कभी पंद्रह दिन, तो ऐसे वक्री होते रहते हैं, अस्त होते रहते हैं। और जो आपके चंद्रमा है वे दो से सवा दो दिन में राशि चेंज करते हैं। तो मित्रों, यह ग्रह गोचर की स्थिति रहेगी इस वर्ष। तो हम चार वीडियो के बारे में आपको बता चुके हैं। मित्रों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसा रहने वाला है। यहाँ पर अगर हम वर्ष 2024 की बात करते हैं आपसे वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए, तो यहाँ पर जो स्थिति आपकी बन रही है, देवगुरु बृहस्पति अभी सिक्स्थ हाउस में संचार कर रहे हैं और वहाँ के लॉर्ड जो आपके मंगल हैं अभी तो धनु राशि में संचार कर रहे हैं, लेकिन पाँच फरवरी को वह अपनी उच्च मकर राशि में आएंगे। तो पाँच फरवरी के बाद आपके कार्यशैली में बहुत बदलाव आएगा, आपकी व्हील पावर बहुत स्ट्रांग होगी, आपके अंदर बहुत साहस, सेल्फ कॉन्फिडेंस उत्पन्न होगा, कार्य करने की शैली, इच्छा शक्ति, व्हील पावर स्ट्रांग होगी और आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा आ जाएगा। लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट आप मत होएं, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंट होकर कोई निर्णय लेते हैं तो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखते हुए आप कोई भी निर्णय लें, छोटी मोटी यात्राएं ट्रैवलिंग करते हैं, उसके थ्रू बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, नई कनेक्टिविटी बनेगी, आपका पराक्रम बढ़ेगा, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, वहाँ से लाभ गेन करेंगे। छोटे भाई बहन, मित्र वर्ग जो आपके सहकर्मी हैं, आपके नीचे कार्यरत हैं, कर्मचारी लोग और पड़ोसी, वेल विशर, मिलने जुलने वाले लोग, उनके बीच में भी आपका पराक्रम बढ़ेगा, इंपॉर्टेंस बढ़ेगी और आपके संबंध बनेंगे, उनसे आप लाभ गेन करेंगे। अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है। पारिवारिक दृष्टि से जो स्थिति रहेगी वह एक मई के बाद बहुत अच्छी रहेगी। एक मई तक तो परिवार में छोटे मोटे लड़ाई झगड़े या परिवार वालों की तरफ से कोई नुकसान, फाइनेंशियली नुकसान या आपके बैंक बैलेंस में कमी या कोई पैतृक संपत्ति को लेकर कोई वाद विवाद की स्थिति हो सकती है। लेकिन एक मई के बाद स्थिति चेंज हो जाएगी, जब देवगुरु बृहस्पति ट्रांजिट करेंगे, फिर स्थिति आपके अनुकूल बनेगी, बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी, परिवार वालों का लाभ बेनिफिट सहयोग गेन होगा, जो मतभेद डिफरेंसेस से दूर होंगे, पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है। और एक मई के बाद आप भविष्य के लिए भी कोई निवेश करना चाहें तो कर सकते हैं। शुभ स्थिति रहेगी, अच्छी स्थिति रहेगी। भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा। शशि शनि वहाँ पर शश नाम का योग बनाकर बैठे हैं अच्छी स्थिति रहेगी। कोई प्रयास कर रहे हैं तो आप प्रयास कीजिए, किसी भूमि की, मकान की, वाहन की प्राप्ति आपको हो सकती है। माता जी का भरपूर लाभ सहयोग आपको प्राप्त होगा। घर में सुख संसाधनों में वृद्धि होगी। संतान के प्रति अच्छी स्थिति रहेगी, आ, लेकिन थोड़ा mentally irritation, frustration, confusion, temper short, स्वभाव में चिड़चिड़ापन, मेंटल स्टेबिलिटी में कमी, मेमोरी का लॉस, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। संतान पक्ष को लेकर अननेसेसरी की चिंता, टेंशन आपको सता सकती है। उनके विवाह शादी, पढ़ाई लिखाई, बिजनेस या नौकरी में कोई रुकावट या व्यवधान जिस वजह से आप थोड़े चिंतित हो जाएं या उनसे कोई मतभेद, डिफरेंसेस, तो थोड़ा धैर्य और संयम पूर्वक संतान के प्रति आप, आप थोड़ा सजग रहें, अपने संबंधों को निभाएं, कोई व्यर्थ के आर्ग्यूमेंट वगैरह मत करें, बहुत एग्रेसिव मत हैं, उनसे दोस्तों जैसा व्यवहार करें, सोच समझ कर उनको लें, तभी कोई बातचीत करें। तो मित्रों, यहाँ पर थोड़ा सा जो विद्यार्थी वर्ग हैं उनके लिए भी थोड़ी कंसंट्रेशन में कमी, थोड़ा मेमोरी का लॉस यहाँ पर थोड़ा हो सकता है, थोड़े कन्फ्यूजन्स बढ़ सकते हैं। लेकिन आपको आ, क्या करें, लेफ्ट हैंड की, लेफ्ट हैंड में आप एक सिल्वर का कड़ा या सिल्वर की एक रिंग पहन लें और सात तरह का अनाज आप पक्षियों को सिर के ऊपर डेली घुमाएं। सतनाजा सब धान्य जिसको बोलते हैं, मिक्स करके रखें, एक मुट्ठी घुमाएं सात बार क्लॉकवाइज, पक्षियों को डालें, काफ़ी राहत मिलेगी, रिलैक्स मिलेगा और तरक्की उन्नति के अवसर आपको प्राप्त होंगे। ख़ासतौर से पाँच फरवरी के बाद स्थिति आपकी काफ़ी अनुकूल आपके पक्ष में बनेगी। नई नौकरी लगने के योग बनेंगे, आपके शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा, कोई कर्जे की बीमारी की स्थिति से जूझ रहे हैं वहाँ से भी आपको राहत मिलेगी। दाम्पत्य जीवन की बात कर लेते हैं तो यहाँ स्थिति आपकी काफ़ी अनुकूल बन जाएगी और एक मई के बाद काफ़ी चेंजेस, काफ़ी बदलाव देखने को मिलेंगे। पति पत्नी में के में कोई मतभेद, डिफरेंसेस थे या एक दूसरे को लेकर चिंतित थे, संतुष्टि के भाव में कमी आ रही थी, वह दूर होगी, संतुष्टि का भाव बढ़ेगा, संबंधों पर प्रगाढ़ता मजबूती आएगी, नए विवाह शादी के संबंध बनेंगे, प्रेम संबंध विवाह शादी में तब्दील हो सकते हैं। लाभ साझेदारी में, पार्टनरशिप में कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो एक मई के बाद अच्छी स्थिति, आपको डिसीजन लीजिए, आपको सक्सेस मिलेगा, आप लाभ गेन करेंगे। हालांकि वृश्चिक राशि वाले जातकों के ऊपर शनि की अढ़ैया भी चल रही है, लेकिन शनि यहाँ पर शश नाम का योग बनाकर बैठे हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा शनि के प्रति आप लापरवाही मत बरतें। थोड़ा उपाय मैं अभी आपको बताऊंगा, थोड़ा सा उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से स्थिति आपके अनुकूल बनेगी। भाग्य आपको साथ देगा। विदेशों की लंबी दूरी की यात्राएं संपन्न होंगी, धार्मिक स्थान की यात्राएं हो सकती हैं। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, उनका भरपूर लाभ सहयोग मिलेगा। उनसे व्यर्थ लाभ, व्यर्थ की आर्ग्यूमेंट मत करें, उनका आशीर्वाद बनाए रखें, उनकी सेवा करें। भाग्य आपको साथ दे रहा है, थोड़ा मेहनत और प्रयास करने की ज़रूरत है। करियर में भी आपको काफ़ी तब्दीली, चेंजेस आपको देखने को मिल सकती है।
तो करियर में भी यहाँ पर आ, कोई नौकरी में, कोई बिजनेस में कोई बदलाव करना है, कोई इंक्रीमेंट्स करनी है, वृद्धि करनी है, विस्तार करना है, नया बिजनेस खोलना है, या आपको नौकरी स्विच करके दूसरी जगह ज्वाइन करनी है तो आप कर सकते हैं। आप प्रयास करेंगे, निश्चित रूप सफलता मिलेगी, आपको स्थिरता प्रदान होगी, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा, बीच बीच में बड़े धन की प्राप्ति होती रहेगी, बड़े बड़े भाई बहन मित्र वर्ग उनसे लाभ बेनिफिट सहयोग गेन करेंगे, नए कनेक्शन नए कॉन्ट्रैक्ट्स बनेंगे। तो जातक विदेशों में उनके लिए भी स्थिति ओवरऑल ठीक रहने वाली है, शुभ रहने वाली है, तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। कोर्ट कचहरी मुकदमा चल रहा है, वहाँ से भी स्थिति आपके अनुकूल बनेगी। तो मित्रों, उपाय के तौर पे हनुमान चालीसा का पाठ आप एक ज़रूर करें। ओम गंग गणपति में एक हनुमान चालीसा का पाठ करें और सतनाजा सब धान्य जिसको बोलते हैं वो ले लें, प्रतिदिन मिक्स करके रखें, एक मुट्ठी ले, सिर के ऊपर घुमाएं, पक्षियों को डालें, एक चांदी का कड़ा या फिर एक चांदी की कोई रिंग लेफ्ट हैंड में अपने आप पहने तो उससे आपको राहत मिलेगी, आपको रिलैक्स मिलेगा। और शनिवार के दिन आप क्या करें, क्योंकि आप शनि की चौथी ढैया भी चल रही है, शनिवार के दिन भी मंगल शनिवार को शुद्धता से रहें, प्योरिटी से रहें। और शनिवार के दिन आप पीपल ट्री पर, पीपल के वृक्ष पर काला तिल, कच्चा दूध, पानी मिलाकर चढ़ाएं, तिल के तेल का दीपक जलाएं, तीन प्रदक्षिणा करें और वापस आ जाएं। काली चींटियों को प्रतिदिन खिलाएं, पक्षियों को सात अनाज आप प्रतिदिन खिलाएं, तो निश्चित रूप से आप श्रद्धा विश्वास के साथ अगर कंटिन्यूटी में और मंगल शनिवार को शुद्धता का पालन करते हुए अगर आप यह उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से जो 10-20% थोड़े से दुष्प्रभाव मिलने वाले हैं उनसे भी आपको प्रोटेक्शन मिलेगा, सुरक्षा प्रदान होगी और यह 2024 का वर्ष आपके लिए काफ़ी लाभदायक, तरक्कीदायक, उन्नतिदायक सिद्ध होगा। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।